नमस्कार, स्वागत है आप सबका कंचन टीवी की इस कवरेज में। आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत है जिन्होंने बहुत ही कम उम्र में और बहुत ही जल्दी एक राजनीति में अपना नाम कमाया। वो आ तो गए थे राजनीति में यूं ही, बस ऐसे ही कुछ लोग, चंद लोग गांव के इकट्ठे हुए और उन्हें सर्वसम्मति से सरपंच बनाया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कुचिया ककराला के गांव के सरपंच प्रवीण कौर जी की। स्वागत है मैम।
थैंक यू सर. मेरा नमस्कार सभी को। मेरा नाम प्रवीण कौर है और हम ककराला कुचा के सरपंच हूँ, डिस्ट्रिक्ट कैथल में आता है।
जी जी। आ, सीवन ब्लॉक में जो आपका गांव आता है, हल्के में छोटा सा गांव है आपका और सर्वसम्मति से आपको बनाया गया था।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी।
क्या वजह थी आपको बनाने की कि गांव गांव वालों को क्या लगा पढ़ी लिखी लड़की है, कुछ अच्छा कर पाएगी, या क्या वजह थी, वो जानना चाहूँगा मैं।
मैं आपको बताना चाहूँगी, मैं बीटेक करती थी, मतलब जैसे ही मनोहर सरकार आई है, उन्होंने सोचा कि जो अब सरपंच बनेंगे वो पढ़े लिखे कैंडिडेट ही बने जाएंगे। तो मेरे गांव में ऐसी स्थिति आ गई कि कोई कैंडिडेट पढ़ा लिखा था नहीं। मेरी हायर ग्रेजुएशन होगी बीटेक, कहते कि हमने बेटी को सरपंच बनाना है। तो मेरे गांव वालों ने मेरे को सर्वसहमति से सरपंच बनाया और मेरे पूरे सारे मेंबर हैं जो वो भी सर्वसहमति से बनाए गए हैं।
जी जी बिल्कुल। कहना चाहूँगा मनोहर सरकार को कि उनका बहुत अच्छा कदम था कि पढ़े लिखे ही पंचायत होनी चाहिए, सरपंच होनी चाहिए। अगर ये नियम वो नहीं लाते तो आज हमारे सामने प्रवीण कौर नहीं होती, कोई ना कोई और ही बैठा होता उस पंचायत की सीट पर। जानना चाहूँगा, एक चार साढ़े चार साल का तजुर्बा सरपंची का आपको है, गांव के अंदर विकास की भी आप पे बागडोर थी, साफ सफाई का भी ध्यान रखना था, अपनी पंचायत को एक अलग पंचायत बनाने का भी आप पे दबाव रहा होगा, तजुर्बा था नहीं, कैसे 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 मैनेज किया आपने सब, कैसे विकास की और आपने गाड़ी को दौड़ाया अपने गांव की?
स्टार्टिंग में मतलब थोड़ा मुश्किल तो लगा कि पढ़ते पढ़ते सरपंच बनी हूँ, तो प्रॉब्लम्स तो आती हैं, हम इजीली नहीं बोल सकते कि नहीं मैंने बहुत जल्दी हैंडल कर लिया। मेरे साथ मेरा पूरा परिवार था, मेरे दादा दादी, मेरे पापा मम्मी। मैं कॉलेज जाती थी तो पीछे से मेरे परिवार संभालता था, पापा हो गए साथ में। कॉलेज से आती थी तो मैं गांव में जाती थी देखने के लिए क्या विकास कार्य मैंने करवाने हैं, गांव वालों से जाके डिस्कस करना कि आज हमारे गांव में हम लाइब्रेरी बनाएंगे बच्चों के लिए पढ़े पढ़ने के लिए और सोलर लाइट्स लगवानी है। जो भी मैंने काम किए अपने गांव वालों के साथ डिस्कस किए हैं और उनको भी पता होना चाहिए कि मैं गांव में क्या कार्य करवा रही हूँ। और मैंने विकास के तौर पे सबसे पहले मैंने सोलर लाइट्स लगवाई हैं अपने गांव में, पंचायत घर में, लाइब्रेरी पे, क्योंकि गांव के बच्चे होते हैं थोड़े कमज़ोर होते हैं स्टडी में। मैंने पहले ये कदम उठाया कि उनको मैं पढ़ाऊँगी टाइम निकाल के। जगह जगह वाटर कूलर लगाए हैं, गांव में पानी की भी दिक्कत रहती है, सभी के घर में फ्रिज नहीं होते। वाटर कूलर लगाया, डस्टबिन, क्योंकि हमें अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना पड़ता है। तो मैं उन्हें बच्चों को बोलती हूँ कि जितना भी कूड़ा है तो वो डस्टबिन में डालना है, बड़ों को भी आपने समझाना है। बच्चों के के लिए बस स्टॉपेज बनवाए हैं, शटर वाले बसें जाती हैं जब स्कूल की, वहाँ पे खड़े होके वो बस में, बस के लिए वेट करते हैं। जगह जगह मैंने वाटर कूलर लगा दिए, सीसीटीवी कैमरे खासकर महिलाओं की सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए, ताकि गांव में जो प्रॉब्लम होए वो कैमरे में कैद हो जाए। और दोनों गांव में बहुत अच्छे विकास कराए, कार्य करवाए मैंने और भी ज़्यादा इससे।
एक तो उम्र कम है, ऊपर से आप लड़की हैं, तो क्या गांव के जो कद्दावर लोग होते हैं, हर गांव में दबंग भी होते हैं, कद्दावर भी होते हैं, पुराने राजनीतिक लोग भी होते हैं जो आ, अप, राजनीति में अपना ही दबदबा बनाए रखना चाहते हैं, तो क्या कभी इस तरह की दिक्कतें नहीं आई कि उन्होंने आपको ज़्यादा वेटेज ना दी हो या आपकी बात का मान ना रखा हो, आपको दबाने की कोशिश की हो या आप पे अनुचित प्रभाव बनाने की कोशिश की हो, क्या इस तरह का कभी कोई दिक्कत आई?
स्टार्टिंग में तो पहले बोलते थे कि सरपंच बनी है, एक लड़की है, बट जैसे जैसे उनको पता चला कि बेटी है, इसके साथ इसका नाम तो हो ही रहा है, हमारे गांव का भी नाम हो रहा है। ककराला कुचिया को पहले कोई नहीं जानता था, जब से मैं सरपंच बनी हूँ गांव का नाम भी हुआ तो लोग खुश होने लगे, वो भी अपनी बेटियों को पढ़ाने लगे हैं। एक सोच बदली है कि जे अगर ये बेटी सरपंच बन सकती तो हम भी अपनी बेटी को सरपंच बनाएंगे, तो वो मेरा पूरा साथ देते हैं मेरे गांव वाले और मैं उनके साथ जुड़ी रहती हूँ।
सरपंच का काम होता है गांव के लड़ाई झगड़ों में बीच बचाव कराना, पंचायतों में सुलह कराना, तो इस तरह की पंचायतों में आपका भी जाना रहा, रहता होगा, तो क्या किस तरह से हैंडल करते हैं या बड़ी दिक्कतें आती हैं इस तरह से, या इजीली हैंडल कर पाते हैं लड़ाई झगड़ों के मामले को?
अब तो ईज़िली हैंडल कर लेती हूँ मैं गांव की जो भी लड़ाई होती है, उनको मैं पुलिस थाने तक जाने ही नहीं देती। मैं उनको पहले ही बोल देती हूँ कि नहीं, गांव का मामला है, हमने थाने में नहीं जाना। उनके साथ बात करते हैं और समझौता करवा देती हूँ और वो बात मानते हैं अच्छे से मेरी।
आ, मैं फेसबुक प्रोफाइल देख रहा था आपकी, तो मैंने देखा कि बहुत सारी फ़ोटोज़ आपने अवार्ड शोज़ में गए हैं, मान सम्मान हुआ है आपका बड़े बड़े नेताओं, यहाँ तक कि मनोहर लाल खट्टर मुख्यमंत्री से भी आपने काफ़ी काफ़ी बार मिलना जुलना हुआ है, तो क्या फ़ोटोज़ का शौक़ है आपको या अपना प्रभाव अपने हलके में बढ़ाने वाला चाह रहे हैं आप?
फोटो का शौक तो सभी को होता है, आपको ही पता है। अगर हम सम्मानित हो रहे हैं तो हमारे लिए अच्छी चीज़ है ना, हम चाहते हैं कि वो पूरी दुनिया में फैल फैले, तो मैं इसलिए फ़ोटो क्लिक करती हूँ और साथ में जिससे सम्मानित हुई हूँ उसका भी नाम टैग करूँगी, अपना भी लिखूँगी, गांव का भी लिखूँ लिखूँगी, ताकि दूर तक ये चीज़ पता चले कि इस गांव की सरपंच है प्रवीण कौर, अच्छे कार्य करवाए हैं, तो हमें भी अपनी बेटियों को ऐसे आगे बढ़ाना चाहिए।
फ़ोटो क्लिक करना अच्छी बात है, उसको लगाना अच्छी बात है, दुनिया को दिखाना, आपने अगर अच्छा काम किया तो दिखाने में बुराई नहीं है, लेकिन आपके अच्छे काम करने से, आपकी फ़ोटोज़ दिखाने से अगर जो राजनेता हैं आपके हलके के, उनको दिक्कतें आनी शुरू हो जाएं, उनको लगने लगे कि एक और कंपटीटर, एक लड़की जो नौजवान है, अभी अभी वो पढ़ाई लिखाई निपटा के आई और उन्होंने साढ़े चार साल का अपना कार्यकाल एज ए सरपंच बहुत अच्छे से निभाया, तो उनको कहीं ना कहीं इनसिक्योरिटी फील होती है, उनको लगता है कि एक कंपटीटर हमारे बीच आ रहा है जो कद्दावर है और जो सशक्त कैंडिडेट हो सकता है विधायकी का, तो डर भी होना शुरू हो जाता होगा।
हाँ जी, ये तो आपने सही बात बोली है, क्योंकि कोई नहीं चाहते कई लोग कि बेटी आगे आए, अपना नाम करे, खुंदक सी निकालने के लिए कि ये इतनी आगे आ रही है, अपना नाम कर रही है, गांव का नाम कर रही है, कि हम क्यों करने दें इसको नाम। क्योंकि वो भ्रष्टाचारी होते हैं, गलत काम करते हैं, तो उनको लगता है कि हम इसको आगे आने देंगे तो हमारा तो सारा पत्ता ही साफ हो जाएगा, हमें तो फिर घर बैठना पड़ेगा, तो वो तो थोड़ी खुंदकबाजी निकालेंगे ही।
तो चिढ़ेंगे आपसे, आपके राह में रोड़े भी अटकाने की कोशिश करेंगे। क्या लगता है हलके की जनता प्रेम दे रही है आपको, प्यार दे रही है, स्नेह दे रही है एज ए विधायक? क्या लोग देखने लगे हैं या सिर्फ एक प्रोपगंडा रचाया जा रहा है प्रवीण कौर की टीम के द्वारा कि हाँ प्रमोट कर रहा है विधायक, विधायक की का के तौर पे आपको?
हाँ जी, लोग मेरे को खुद बोलते हैं कि आप आगे आओ, और मैं भी चाहती हूँ कि अगर मेरे को bjp सरकार ये मौका देती है तो मैं अच्छा काम करूँगी, क्योंकि जो मेरे हलके में प्रॉब्लम्स हैं उनको पूरा करने की कोशिश करूँगी। क्योंकि जो पढ़े लिखे बच्चे होते हैं उनकी सोच थोड़ी हटके होती है, क्योंकि जो नाली गलियाँ बनाते हैं ये तो अलग बात आ गई, इसके इससे हटके भी हमें कार्य करने हैं। हलके में क्या हो रहा है, पूरे गांव में क्या कार्य हो रहे हैं, वहाँ पे जाके देखना भी है, लोगों की प्रॉब्लम क्या है उसको सुनना भी है। अगर मेरे को ये मौका मिलता है तो मैं पूरे अच्छे से करूँगी।
तो क्या कहना, क्या कहेंगे जो मौके के विधायक हैं कुलवंत बाजीगर, क्या उन्होंने अभी विकास कार्यों में कहीं कोताही बरती है? क्या कहीं उनसे ढील हुई है, विकास कार्य वो नहीं करा पाए, या जो मंशा से उनको विधायक बनाया गया था जनता की मंशा पे वो खरे नहीं उतर पाए हैं?
मेरे ख्याल से तो वो सही कर रहे हैं, मैं कुछ बोलना नहीं चाहती।
आपसे जानना चाहूँगा, क्या bjp से चाहते हैं टिकट लाना या किसी और पार्टी से?
मैं bjp से ही टिकट लाना चाहूँगी, क्योंकि मैं सरपंच ही उन्हीं के कारण बनी हूँ, उनकी सरकार आई, वो पढ़े लिखे सरपंच बनाने की उन्होंने कोशिश की है, बहुत ही अच्छी की है, तो मैं इसी सरकार के साथ जुड़ा रहना चाहती हूँ।
आपसे जानना चाहूँगा, अगर आप विधायिका के तौर पर कैंडिडेट बनती हैं bjp की, तो क्या आपका एजेंडा रहेगा, क्या आपके कार्य हैं जो प्रमुखता से आप करने वाले हैं, क्या लोगों को आप बताने वाले हैं कि मेरा एजेंडा ये है? मैं तकरीबन आपसे तीन काम जानना चाहूँगा जो प्रमुखता से आप उठाने वाले हैं अपने हलके के लिए।
सबसे पहले तो मैं स्वास्थ्य पे उठाऊंगी, शिक्षा पे उठाऊंगी और पानी पे उठाऊंगी और बिजली पे उठाऊंगी, क्योंकि ये चार समस्याएं लगभग लगभग जुड़ी रहती हैं, तो मैं इन पे काम करना चाहती हूँ।
क्या, क्या स्वास्थ्य की अगर मैं बात करूँ, क्या करने वाली हैं?
स्वास्थ्य पे अगर आप पूछना चाहते हो, जैसे शहर में हॉस्पिटल तो ऑलमोस्ट होते ही हैं, जैसे गांव में डिस्पेंसरी भी होती हैं, तो मैं देखूंगी कि किन गांव में दिक्कत आ रही है, डिस्पेंसरी नहीं है वहाँ पे खुलवाऊंगी। और जो लोग बाहर जाते हैं हॉस्पिटल में इलाज कराने के लिए, यहाँ पे मशीन की प्रॉब्लम होती है, तो मैं कोशिश करूँगी कि उनको बाहर से मंगवाया जाए ताकि उन्हें बाहर जाने की ज़रूरत ना पड़े।
जी, आपके हलके में इंडस्ट्री नहीं है, उसकी वजह से रोजगार पाने में बड़ी दिक्कतें हो रही है युवाओं को, पलायन हो रहा है, वो बाहर की ओर जा रहे हैं।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी।
क्या इसकी ओर आपने कभी ध्यान दिया है, कभी सोचा क्या इंडस्ट्री होनी चाहिए ताकि रोजगार मिल सके युवाओं को?
हाँ जी, ऑफ कोर्स मैं इस पे भी काम करूँगी ताकि मैं खुद नौजवान हूँ, मेरे को पता है कि कितनी दिक्कत आती है यूथ को आगे बढ़ने के लिए, तो मैं ज़रूर इसके लिए काम करूँगी ताकि वो बेरोज़गार ना रहें, काम करें।
शिक्षा को लेके खासकर मैं बच्चियों की अगर बात करूँ, बच्चियों को गांव से शिक्षा प्राप्त करनी है तो बाहर निकलना पड़ता है, आसपास के गांव जाना पड़ता है या शहरों में जाना पड़ता है। आपने खुद भी बताया था कि आप शिक्षा के लिए बाहर गए थे, तो उसके लिए हलके में क्या कार्य करने वाली हैं?
सबसे पहले तो मैं शिक्षा के लिए ये काम करूँगी क्योंकि मेरे हलके में बीटेक का कॉलेज नहीं है। मैंने खुद बीटेक कर रखी है, इंजीनियरिंग का कॉलेज नहीं है। मैं ये ट्राई करूँगी कि जो लड़कियाँ बाहर पढ़ने जाती हैं, गर्ल्स के लिए बीटेक का कॉलेज बनवाया जाए और जितने भी गांव हैं, गांव में जिनमें स्कूल नहीं है वहाँ पे स्कूल खुलवाए जाएं और जिन स्कूलों में टीचर की कमी है वहाँ पे वो टीचर लेके आऊँ ताकि बच्चों को पढ़ने में कोई दिक्कत ना होए, वो अच्छे से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ के आएंगे।
बिल्कुल आ, तो बिल्कुल बहुत सही प्रवीण कौर जी बोल रहे हैं कि वो युवा हैं और समझ सकते हैं युवाओं की समस्याएं और उनको दूर भी कर सकते हैं, पढ़े लिखे हैं और कड़े हुए भी हैं, बातें सही हैं बिल्कुल। अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा bjp इन पर अपना दाव खेलती है या नहीं, या इनको दरकिनार किया जाएगा, क्योंकि इनसे बड़े-बड़े राजनेता भी उस हलके में अभी बैठे हैं। तो आने वाला वक्त बताएगा। हमारी तो शुभकामनाएं रहेंगी आपके लिए। अब मैं चाहूँगा आपसे कंचन टीवी के माध्यम से दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
कंचन टीवी के माध्यम से मैं आपको धन्यवाद देती हूँ, आपका भी थैंक यू करती हूँ जिन्होंने बहुत अच्छा इंटरव्यू लिया मेरा, और ऐसे ही आप इंटरव्यू लेते रहें और मैं आपके स्टूडियो आती रहूँ। धन्यवाद।
तो ये थे प्रवीण कौर जी, जो बड़ी बेबाकी से अपनी बात कहते हैं, बिल्कुल सधी हुई भाषा में बात करती हैं, नपे तुले शब्दों का इस्तेमाल करती हैं और अपने विरोधी या यूं कहा जाए किसी पर भी कटाक्ष करने से वो बचते हैं। एक अच्छे राजनेता की ये अच्छी बातें, अच्छे गुण होते हैं, शायद उन्हीं में को वो आत्मसात करते जा रहे हैं। धीरे धीरे वो अपने जो एजेंडा है उसकी ओर बढ़ते जा रहे हैं। उन्होंने उद्देश्य बनाया है जो उसी की तरफ उनका फोकस है और बहुत जल्दी हो सकता है कि bjp भी उन पर दाव खेले और उनको टिकट की दौड़ में हम देखें। तब तक के लिए बने रहिए कंचन टीवी के साथ। कैमरामैन धर्मवीर के साथ मैं yashpalkanchan।